नमस्कार, आप देख रहे हैं nakshtra duniya और आज के video में हम बात करेंगे अति विशिष्ट कारक राहु ग्रह के विषय में। मित्रों, राहु के अति विशिष्ट कारक ग्रह के फल किन भावों में मिलते हैं, इन पर चर्चा करेंगे, लेकिन इसके साथ ये भी जानेंगे क्या अति विशिष्ट कारक ग्रह राहु केवल अच्छा फल ही देगा या इसका दूसरा नेगेटिव पहलू भी है। आज के इस video में हम ये जानेंगे कि राहु किन भावों में अति विशिष्ट कारक ग्रह होता है और उसके क्या अच्छे फल होते हैं और क्या बुरे फल होंगे। दोनों फलों पर आज के video में हम विचार करने वाले हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, video ज्ञानवर्धक लगे तो लाइक जरूर करें। आइए शुरू करते हैं। मित्रों, वास्तव में देखा जाए तो राहु ग्रह छल, प्रपंच, धोखा, किसी भी तरीके से काम निकालने का गुण जातक को देता है, लेकिन फिर भी यदि ये कुंडली के अंदर कारक ग्रह हैं तो ऐसी परिस्थिति में जातक को टेक्निकल माइंडेड भी बनाते हैं, जुगाड़ करने की प्रवृत्ति भी देते हैं और किसी भी तरीके से जातक अपने जीवन को उन्नत करने में सक्षम होता है, इस प्रकार की स्थितियां निर्मित कर देते हैं। परंतु राहु ग्रह यदि पीड़ित हो जाएं, चाहे भले ही वह कारक भावों के अंदर बैठे हुए हों, तो फिर हम ये उम्मीद करें कि ये हमेशा अच्छे फल ही देंगे, संभव नहीं। ठीक है, राहु के अच्छे फल भी आपको मिल सकते हैं और कुछ बुरे फलों से भी सामना हो सकता है। किस प्रकार के फल देंगे राहु ग्रह, आइए विचार करते हैं। मित्रों, राहु के अति विशिष्ट कारक भावों में क्या फल होते हैं, इन पर अभी हम विचार करेंगे, परंतु उसके पहले ये जानना अति आवश्यक है कि राहु किन भावों में अति विशिष्ट कारक ग्रह माना जाता है। तो देखिए, राहु कुंडली के तीसरे भाव में, कुंडली के छठे भाव में और कुंडली के दसवें भाव में अति विशिष्ट कारक ग्रह माना जाता है। इन भावों में राहु यदि स्वक्षेत्री अथवा उच्च राशि का होकर बैठा हुआ है तो राहु को अति विशिष्ट कारक ग्रह माना जाना चाहिए। हालांकि तीसरे भाव में, छठे भाव में और दसवें भाव में अति विशिष्ट कारक ग्रह माना जाता है, लेकिन अच्छे फलों के लिए आपको ये देखना होगा कि राहु ग्रह किस राशि में बैठा हुआ है। यदि राहु ग्रह स्वक्षेत्री होकर, स्वक्षेत्री का तात्पर्य है कि राहु कन्या राशि को अपनी खुद की राशि मानता है, या फिर मित्र क्षेत्री जैसे बुध की राशि, शनि की राशि या फिर शुक्र की राशियों में राहु ग्रह मित्र राशि का माना जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर राहु के अच्छे फल दिखाई देंगे तीसरे, छठवें और दसवें घर में, यदि राहु इन भावों में स्वक्षेत्री, मित्र क्षेत्री अथवा उच्च राशि का होकर बैठा हुआ है तब। उच्च राशि की बात करें तो राहु ग्रह मिथुन राशि में उच्च अवस्था का माना जाता है। इसके अलावा राहु ग्रह धनु राशि में नीच अवस्था का माना जाता है, यानी निगेटिव फल देता है। अब मान लीजिए कि राहु ग्रह इन भावों में, यानी तीसरे भाव में, छठे भाव में या दसवें भाव में स्वक्षेत्री, मित्र क्षेत्री या उच्च राशि का होकर बैठा हुआ है, तो फल किस प्रकार के मिलेंगे? क्या अच्छे फल ही मिलेंगे या कुछ निगेटिव फल भी देखने को मिलेंगे? आइए विचार करते हैं। सबसे पहले हम विचार करते हैं कि राहु ग्रह कुंडली के तीसरे भाव में बैठे तो किस प्रकार के फल हो सकते हैं। देखिए, राहु ग्रह यदि कुंडली के तीसरे भाव में स्वक्षेत्री, मित्र क्षेत्री या उच्च राशि का होकर यदि बैठा है तो पहली बात तो ये इस भाव में अति विशिष्ट कारक ग्रह होते हैं। अति विशिष्ट कारक ग्रह होने के कारण जातक को ये पराक्रमी बनाता है, साहसी बनाता है, जैसा कि हम जानते हैं। राहु की दशा या अंतर्दशा के दौरान जातक को जीवन काल में लाभ देखने को मिले, इस बात की संभावनाएँ भी बनती हैं, ये हम जानते हैं। लेकिन अब देखिए, इसका कुछ निगेटिव पहलू भी है। निगेटिव पहलू इस प्रकार से कि तीसरे भाव में जब राहु बैठेगा तो जातक को मनमानी करने वाला भी ये बनाता है, बिलासी प्रकृति का जातक को बना सकता है, इस बात की संभावना बनती है दशा या अंतर्दशा के दौरान। क्यों? क्योंकि राहु देखिए एक दुष्ट प्रकृति का ग्रह है, ये अच्छा ही फल देगा, इस बात को लेकर हम केवल खुश नहीं हो सकते, हमें ये भी समझना होगा कि राहु एक राक्षस प्रवृत्ति का ग्रह है, तो ये अपनी कुटिल चालों से बाज नहीं आता। यदि शुभ ग्रहों का प्रभाव राहु पर ना हो या जिन भावों पर राहु की दृष्टि जा रही है वहां पर शुभ ग्रहों का प्रभाव यदि नहीं है तो ये जातक को धार्मिकता से भी हटा सकता है। यानी क्योंकि धार्मिकता की उम्मीद करना तो राहु से व्यर्थ होगा, लेकिन फिर भी क्योंकि पराक्रमी बनाएगा आपको तो मनमानी करने वाला भी बनाएगा, ठीक है। इसके अलावा व्यापार इत्यादि में उन्नति देगा तो वहां पर आपको कहीं ना कहीं कुमार्ग की तरफ ले जाने की क्षमता भी ये रखता है, यदि ये बली होकर बैठ जाए और शुभ ग्रहों का प्रभाव कुंडली के अंदर कमजोर पड़ जाए। इसके अलावा जातक मानव ही बना रहे, कुल मिलाकर जातक सामाजिक स्थितियों के अनुसार काम करे, ये ही बहुत होता है। यानी कुल मिलाकर राहु किसी धर्म या नियम या कायदे कानून को नहीं मानने वाला ग्रह, इस बात को हमें थोड़ा समझना चाहिए। आइए अब बात करते हैं कि राहु ग्रह यदि कुंडली के छठे भाव में बैठे तो किस प्रकार के फल हो सकते हैं। मित्रों, राहु ग्रह यदि कुंडली के छठे भाव में बैठ जाता है तो ये यहाँ पर कारक ग्रह माना जाता है, जैसा हम जानते हैं, ठीक है। स्वगृही उच्च का होकर यदि ये बैठा हुआ है तो सामान्यतः अच्छा रिजल्ट देगा। यहाँ पर शत्रुओं पर विजय दिलवाता है, कानूनी मामलों में सफलता दिलवाता है, ठीक है, ये हम जानते हैं। यानी यहाँ बैठा राहु जातक को राजनीतिक क्षेत्रों में भी सफलता दिलवाता है, दूरस्थ स्थानों में भी सफलता दिलवाता है और येन केन धन लाभ दिलवाने की चेष्टा भी ये करता है यदि ये कुंडली के अंदर कारक ग्रह बन जाए, क्योंकि छठे भाव के अंदर तो ये कारक ग्रह माने ही जाते हैं। अब कुछ निगेटिव पहलू की भी बात करते हैं। देखिए, छठे भाव में जब राहु होगा तो सीधी सी बात है कि जातक को राजनीतिक बनाएगा, तो राजनीतिक होने के साथ साथ जातक को ये भटकाने का कार्य भी कर सकता है। इस बात से हमें सतर्क रहना चाहिए। झूठ फरेब में जातक को ये ले जा सकता है, ठीक है, सच को झूठ बनाना, झूठ को सच करना, इस प्रकार की स्थितियां ये निर्मित कर सकता है यदि शुभ ग्रहों का प्रभाव जिन भावों पर राहु की दृष्टियां जा रही है, जिस भाव में राहु बैठा है वहां पर ना हो तब। इसके अलावा राहु के पास अंशात्मक रूप से बल कितना है ये भी हमें देख लेना चाहिए। अब मान लीजिए छठे भाव में राहु ग्रह कारक होते हैं जैसा हम जान रहे हैं, लेकिन छठे भाव में ये नीच अवस्था के हो जाए तो ऐसी स्थिति में किसी दिक्कत परेशानी में भी ये जातक को फंसा सकता है, क्योंकि ऐसी स्थिति में जातक गलत रास्तों का सहारा या बुरे मार्ग का चयन करे, इस बात की संभावना बन जाती है। तो ध्यान रखिएगा कि राहु यदि स्वक्षेत्री मित्र क्षेत्री उच्च राशि का होकर बन बैठा हुआ है और किसी शुभ ग्रह का प्रभाव यदि राहु ग्रह पर है और कुंडली का लग्न और लग्नेश मजबूत है, तभी हम इस राहु से ये उम्मीद कर सकते हैं कि ये हमें सफलता देगा। सफलता तो फिर भी देगा, मान लीजिए स्वक्षेत्री उच्च क्षेत्रीय होकर यदि बैठा हुआ है तो दशांतर दशा के दौरान, लेकिन ये कुछ ऐसे रास्तों को अपनाने के लिए भी मजबूर कर सकता है जो कि नीति और नियम के विरुद्ध हों। आइए अब बात करते हैं कि राहु ग्रह कुंडली के दसम भाव में बैठ जाए तो किस प्रकार के फल हो सकते हैं। देखिए, कुंडली के दसम भाव की बात करें तो यहाँ भी राहु ग्रह अति विशिष्ट कारक ग्रह माने जाते हैं। अब राहु ग्रह यहाँ पर स्वक्षेत्री मित्र क्षेत्रीय उच्च राशि के होकर पर्याप्त अंश बल के साथ कारक लग्नों में विशेष रूप से यदि बैठे हुए हों और मित्र राशि में बैठे हुए हों तो राजनीतिक क्षेत्रों में सफलता दिलवाते हैं। इसके अलावा यदि कुंडली का लग्न और लग्नेश मजबूत हैं तो राजनीतिक क्षेत्र में जातक सफलताएं दर्ज करे, इस बात की संभावना बिल्कुल बनती है। ठीक है, टेक्निकल चीज़ों में यानी तकनीकी चीज़ों का जानकार जातक हो सकता है। और इसके अलावा अपनी दशा या अंतर्दशा के दौरान यदि कुंडली में ये कारक हैं तो धन लाभ की स्थिति भी उत्पन्न होती है जीवन काल के दौरान। भूमि भवन वाहन का लाभ भी जातक को देते हैं, शत्रुओं पर विजय भी दिलवाते हैं, कानूनी क्षेत्रों में ये लाभ भी देते हैं, इस बात की संभावना बनती है। लेकिन राहु क्योंकि एक राक्षस प्रवृत्ति का ग्रह होने के कारण राहु हो सकता है कि जातक को इस प्रकार का बना दे कि जातक अपने सह साथियों के साथ झूठ और छल का सहारा लेकर भी आगे बढ़ने का प्रयास करे, या फिर कठोर हृदय का भी ये बना सकते हैं। ठीक है, कुटुंबियों का विरोधी भी जातक हो सकता है, उनसे लड़ने झगड़ने वाला भी हो सकता है, क्योंकि राहु की पांचवी दृष्टि कुंडली के धन भाव पर जाएगी। माता पिता के सुख में कमी या वैचारिक मतभेद वाली स्थिति भी उत्पन्न कर सकता है। हो सकता है कि राहु की नवी दृष्टि के कारण जातक का स्वास्थ्य प्रभावित रहे। यदि छठे भाव के अंदर जो राशि का अंक लिखा है वह नीच राशि का हो जाए, शत्रु राशि का हो जाए, पीड़ित हो जाए, लग्न कमजोर पड़ जाए, तो ऐसी स्थिति में ये स्थितियां निर्मित हो सकती हैं। लेकिन फिर भी यदि स्वक्षेत्री मित्र क्षेत्रीय उच्च राशि का होकर यदि बैठा हुआ है राहु और शुभ ग्रहों का प्रभाव यदि राहु पर है, या फिर जिस भाव में बैठे हुए हैं वहां पर राशि का जो अंक लिखा है उसका स्वामी ग्रह भी यदि वहीं पर बैठा हुआ है, तो इस प्रकार की ज़्यादा दिक्कतें नहीं होती। लेकिन राहु यदि नीच अवस्था के शत्रु क्षेत्रीय होकर बैठ जाए, पीड़ित होकर बैठ जाए, तो फिर हम ये नहीं कह सकते कि दसम भाव में राहु कारक होने के कारण केवल अच्छे फल ही देगा। तो ये कहीं ना कहीं दिक्कत और परेशानियों की सूचना भी देता है। परंतु फिर भी आप ये देखिए कि जिस भाव में राहु ग्रह बैठे हुए हैं उस भाव का राशिपति कहाँ बैठा हुआ है, ठीक है, और राहु पर शुभ ग्रहों का प्रभाव है या नहीं। इसके अलावा राहु के पास अंशात्मक रूप से बल कितना है, जिन भावों पर राहु की दृष्टियां जा रही हैं उन भावों में जो राशि के अंक लिखे हुए हैं उनके स्वामी की स्थिति कुंडली में मजबूत है या नहीं।
या फिर जिन भावों पर राहु की दृष्टियाँ जा रही हैं उन भावों के स्वामी यदि अपने ही घर में बैठे हुए हैं या अपने भाव को देख रहे हैं, तो ऐसी परिस्थिति में ये राहु ज़्यादा बुरे प्रभाव नहीं दिखा पाता। यानी जो अच्छे रिजल्ट हो सकते हैं वह देने का प्रयास करेगा, लेकिन राहु यहाँ पर अकेला हो जाए, पीड़ित भी हो जाए, शत्रु क्षेत्रीय हो जाए, तो ऐसी परिस्थिति में फिर हम ज़्यादा अच्छे फलों की उम्मीद नहीं कर सकते। कहने का तात्पर्य यह है कि अति विशिष्ट कारक भावों में ग्रह बैठा होने पर यह आवश्यक नहीं है कि वह आपको हमेशा अच्छे रिजल्ट दे। हाँ, अच्छे रिजल्ट के साथ साथ कुछ बुरे रिजल्ट भी देखने को मिल सकते हैं यदि राहु ग्रह पीड़ित हो जाए या फिर शुभ ग्रहों का प्रभाव ना हो।